नमस्ते दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Examरूम में आपका हार्दिक स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बहुत ही जल्द देखिए NTPC CBT 2 का देखिए एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। और देखिए उसी एग्ज़ाम से रिलेटेड हम जीके के मोस्ट इंपोर्टेंट 25 क्वेश्चनों को इस वीडियो में देखिए कवर करने वाले हैं। देखिए यदि आपने हमारा जीके का प्रैक्टिस सेट 1 और प्रैक्टिस सेट 2 अगर नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाएं, जहां हमने प्रैक्टिस सेट 1 और प्रैक्टिस सेट 2 को देखो काफ़ी अच्छे से आपको समझाया है, ठीक है। और ये हमारा प्रैक्टिस सेट देखिए 3 है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना ये वीडियो। देखिए सबसे पहले देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए अपने क्या लिया हुआ है इस वीडियो का। देखिए ठीक है, वायुमंडलीय घटना के अध्ययन को क्या कहा जाता है। देखिए वायुमंडल में जो घटनाएं होती है ना उसके अध्ययन को देखिए क्या कहा जाता है, ये हमें बताना है। ए फलित ज्योतिष, बी मौसम विज्ञान, सी भूकंप विज्ञान या फिर डी खगोल विज्ञान। तो देखिए यहाँ पर देखिए भूमंडलीय घटना की बात हो रही थी, तो इस पर आधार पर हमारा जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही, मौसम विज्ञान। देखिए भूमंडलीय घटना के अध्ययन को ना मौसम विज्ञान कहते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए। देखिए लोगों के मौसमी प्रवास को यह कहा जाता है। देखिए लोगों के मौसमी जो प्रवास होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? ए अगम्यता, बी यायावरता, सी अंतःप्रवास या फिर डी ऋतु प्रवास। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा दूसरे का देखिए वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही, ऋतु प्रवास जो है लोगों के मौसमी प्रवास को देखिए ऋतु प्रवास के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए देखिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत देखिए, देखिए एक एक क्वेश्चन काफी देखिए इंपॉर्टेंट है इस वीडियो का, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 3 पढ़ते हैं, तो इसमें लिखा है देखिए भारत के दक्षिण में सबसे दूर स्थल स्थल को कौन कहा जाता है। देखिए जब भारत के दक्षिण में जो है सबसे दूर स्थल जो स्थान है ना, जो स्थल है उसको क्या कहा जाता है वो हमें बताना है। A Cape Comorin, B Pointe Caluire, C Indira Point या फिर डी पोर्ट ब्लेयर। तो यहाँ पर देखिए दक्षिण में सबसे दूर स्थल स्थान को की बात की जा रही है, तो उसके आधार पर जो हमारा सही आंसर जाएगा वो जाएगा option number C Indira Point. देखिए इंदिरा पॉइंट जो है ना भारत के दक्षिण में सबसे दूर स्थल एक स्थान है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 देखिए इसमें लिखा है कि देखिए इसमें पढ़ लेते हैं। देखिए देखिए भगवान बुद्ध ने अपना पहला धर्म उपदेश कहाँ पर दिया था। देखिए भगवान बुद्ध का जो पहला धर्म उपदेश था वो कहाँ पर दिया गया था वो मैं बता देंगे, उत्तर प्रदेश में सारनाथ में, बी बिहार में बोधगया, सी बिहार में नालंदा या फिर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही, उत्तर प्रदेश में सारनाथ में जो भगवान बुद्ध ने अपना सबसे पहला उपदेश धर्म उपदेश दिया था, ठीक है, उत्तर प्रदेश में सारनाथ में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 देखिए इसे पढ़ लेते हैं। देखिए देखिए अभी गौतम बुद्ध से ही संबंधित देखिए बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाली अर्धगोलाकार संरचना को क्या कहा जाता है, ठीक है। देखिए यानी कि क्या कहा जाता है कि ए धर्मदेश, बी स्तूप, सी स्तंभ या फिर डी एकासम्मिक। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल देखिए स्तूप। देखिए बौद्धों के जो पवित्र अवशेष होते हैं ना उन पर जो निर्मित है एक उल्टा गोलाकार, देखिए इस तरह का उल्टा गोलाकार एक स्तंभ बनाया जाता है, ठीक है। तो उसी स्तंभ को देखिए अर्ध गोलाकार हो गया ना ये, तो उसे जो है आपका देखिए स्तूप कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है देखिए स्तूप कहा जाता है। इस पूरे को देखिए स्तूप कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए ये देखिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए पढ़ लेते हैं। देखिए देखिए रवि कीर्ति, देखिए रवि कीर्ति जो एक जैन थे और उन्होंने एहोल प्रसन्नता की रचना की थी। देखिए रवि कीर्ति, देखिए कभी कभी ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि एहोल की प्रसिद्ध रचना किसने की थी, तो रवि कीर्ति ने की थी, ठीक है। तो रवि कीर्ति एक जैनिक जैन थे जो जिन्होंने देखे एहोल प्रसन्नता की रचना की थी, को किसका संरक्षण प्राप्त था, प्राप्त था नहीं किसके संरक्षण में वो रहते थे, ये हमें बताना है, ठीक है। ए हर्ष के संरक्षण में, बी पुलकेशिन में, पुलकेशिन फर्स्ट यानी कि, और सी पुलकेशिन सेकंड, या फिर डी खारवेल के संरक्षण में वो रहते थे। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही, पुलकेशिन सेकंड के देखिए संरक्षण में रहते थे। कौन रहते? रवि कीर्ति की। देखिए रवि कीर्ति किससे संबंधित थे? जैन धर्म से वो संबंधित थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए प्राचीन भारत के प्राचीनतम बौद्ध विश्वविद्यालय का नाम बताइए। देखिए प्राचीन भारत में ना जो बौद्ध धर्म से रिलेटेड सबसे प्राचीन देखिए विश्वविद्यालय था उसका हमें नाम बताना है। देखिए तो यहाँ पर लिखा है देखिए कांची, ओनंतपुरी, तक्षशिला या फिर नालंदा। देखिए तो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही। देखिए नालंदा, देखिए नालंदा जो है प्राचीन काल में देखिए अब बौद्ध धर्म का ना सबसे ही पुराना विश्वविद्यालय रहा है, ठीक है, नालंदा। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए देखिए हम आगे अगला अपने अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट, देखिए क्वेश्चन नंबर एट को देखिए पढ़ लेते हैं। देखिए दिल्ली में कुल कितनी विधानसभा सीटें हैं। देखिए ये वाला, देखिए ये क्वेश्चन जो है ना आपका एनटीपीसी और ग्रुप डी दोनों में पूछा जा चुका है, ठीक है। देखिए दिल्ली में कुल कितनी विधानसभा सीटें हैं वो हमें बताना है, चालीस, पचास, साठ या फिर सत्तर। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा देखिए वो हो जाएगा सत्तर। दिल्ली में जो विधानसभा की सीटें हैं उनकी संख्या देखिए सत्तर है। ये क्वेश्चन नंबर नाइन को पढ़ते हैं। देखिए यह देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, तो इसमें लिखा देखिए, देखिए प्रचलित निषेधाधिकार द्वारा संविधान में संशोधन करने की पद्धति कहाँ है, तो कहाँ से ली गई है ये हमें बताना है। देखिए प्रत्येक संविधान में जो संशोधन की तो पद्धति है वो हमने कहाँ से ली है वो हमें बताना। देखिए ब्रिटेन से, स्विट्जरलैंड से, रूस से या फिर भारत से। देखिए भारत में ही देखिए संविधान संशोधन की पद्धति तो भारत से तो हम नहीं ले सकते, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर जाएगा देखिए वो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही, स्विट्जरलैंड से। देखिए स्विट्जरलैंड में जो हमने संविधान में जो संशोधन की पद्धति ना वो हमने देखिए स्विट्जरलैंड के संविधान से ली है, ठीक है, भारतीय संविधान में। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टेंथ, ये देखिए हम क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ आ गए थे, इसे पढ़ लेते हैं। इसमें लिखा देखिए निम्नलिखित में से कौन सा आध्यात्मिक सरकार का एक गुण है। देखिए आध्यात्मिक सरकार की बात की जा रही है, ठीक है, तो कौन सा गुण है वो मैं बताना है। तो ए में लिखा है देखिए कार्यपालिका की नियत कार्यविधि अत्यंत स्थिरता की भावना प्रदान करती है, या फिर बी यह नीतियों के शीघ्र निष्पादन को सुनिश्चित करती है, या फिर ऑप्शन नंबर सी यह लोगों की स्वतंत्रता को सुरक्षित करती है, या फिर डी उपरोक्त में से सभी यानी कि तीनों। तो यहाँ पर देखिए हमारा सही आंसर हो जाएगा ना, देखिए आध्यात्मिकता की सरकार की बात की जा रही है तो हमारा हमारा देखिए ये वाला ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, कार्यपालिका की नियत कार्यविधि अत्यंत स्थिरता की भावना प्रदान करती है, ठीक है, आध्यात्मिक सरकार के अंतर्गत, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए इंपॉर्टेंट है। देखिए स्विस राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, यानी कि स्विट्जरलैंड यानी स्विस यानी कि देखिए इसे शॉर्ट में बोल देते हैं, ठीक है। तो स्विट्जरलैंड के जो राष्ट्रपति का कार्यकाल है वो कितना होता है, कितने वर्ष का होता है। देखिए दो वर्ष का होता है, तीन वर्ष का होता है, चार वर्ष का होता है या फिर एक वर्ष का होता है स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति का कार्यकाल, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही, एक वर्ष का। देखिए स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है ना वो एक वर्ष का होता है, और भारत में जो राष्ट्रपति का कार्यकाल है वो देखिए पाँच वर्ष का होता है, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखिए फ्लैश बल्बों का तार किसका बना होता है। देखिए फ्लैश बल्ब जो होते हैं ना उनका जो तार जो है वो किसका बना होता है वो हमें बताना है। देखिए ये देखिए आपका केमिस्ट्री से संबंधित है, ठीक है। देखिए ये तो इसमें जो हमारा देखिए ये हो जाएगा, ठीक है, बी ए जी मी जी और बी है, तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, एम जी तब धातु का देखिए बना होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए आइए देखिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ आ गए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है। देखिए इसमें देखिए देखिए न्यूक्लियर रिएक्टरों में भारी जल का प्रयोग शीतलक के रूप में किया जाता है, तो भारी जल क्या कहलाता है, ठीक है। देखिए न्यूक्लियर रिएक्टर जो होते हैं ना उनमें जो है ना थोड़ा उन्हें ठंडा करने के लिए ना भारी जल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उन्हें शीतल यानी कि ठंडा बने रहे हैं, उनकी जो गर्म हो जाते हैं ना वो, तो उन्हें ठंडा करने के लिए भारी जल का प्रयोग किया जाता है। तो भारी जल जो है क्या कहा जाता है वो हमें बताना है। ए खनिज समृद्ध जल होता है, बी ओजोनीकृत जल होता है, सी भारी जल के खनिजों से युक्त जल होता है, या फिर option number D hydrogen hydrogen के भारी आइसोटोप से युक्त जल होता है। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही। देखिए हाइड्रोजन के भारी आइसोटोप से युक्त जल होता है, ठीक है, जो कि आपका न्यूक्लियर रिएक्टरों को ठंडा करने में इस्तेमाल किया जाता है, तो भारी जल को जो है ना ये कहा जाता है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। ये देखिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पढ़ लेते हैं, ठीक है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है। स्टील, देखिए स्टील रबर से अधिक अत्यस्त है क्यों? देखिए स्टील जो है रबड़ से जो है अधिक प्रशस्त है, तो क्यों होती है वो इतनी लचीली, देखिए क्यों होती है, तो वो हमें बताना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए स्टील सरलता से विरूपित हो जाती है, बी स्टील रबड़ से अधिक कठोर होती है, सी स्टील को अधिक विरूपण बल चाहिए, या फिर डी स्टील कभी विरूपित नहीं होती है। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा देखिए वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए स्टील रबर से अधिक कठोर होती है जिसकी वजह से वो अब मुड़ नहीं पाते। देखिए ये बिल्कुल कॉमन, बिल्कुल थोड़ा सा अगर दिमाग लगाकर थोड़ा सा ऑप्शन को अगर पढ़ते हैं ना, थोड़ा सा सोचते हैं ऑप्शन के ऊपर, तो आपका आंसर जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए कॉमन सा क्वेश्चन था, स्टील रबड़ से अधिक कठोर होती है इसी वजह से वो मुड़ती नहीं है, ठीक है। तो देखो बस इसी इसे एक उसका आपको वो समझना था कि प्रत्यास्थ का जो है मतलब जो है क्या होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए ये देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को पढ़ लेते हैं। देखिए डेसीबल का प्रयोग किसकी तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। देखिए डेसीबल जो है एक इकाई होती है, ठीक है, तो किसकी तीव्रता को मापने के लिए जाता है? चुंबकीय क्षेत्र, बी ध्वनि, सी प्रकाश, डी ऊष्मा। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर आ जाएगा देखिए डेसीबल का जो इस्तेमाल जो है ना ध्वनि को मापने के लिए किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ठीक है। परमाणु तत्व संख्या ट्वेंटी नाइन किससे संबंधित है? जब परमाणु की तत्व की संख्या है ना ट्वेंटी नाइन, वो किससे संबंधित है? एस ब्लॉक से, डी ब्लॉक, क्यू ब्लॉक या फिर एफ ब्लॉक। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा देखिए तो ट्वेंटी नाइन की देखिए बात की जा रही थी, परमाणु संख्या ट्वेंटी नाइन जो आपका वो आपका डी ब्लॉक से संबंधित होता है, ठीक है। देखिए डी ब्लॉक में जो क्या है परमाणु तत्व के ट्वेंटी नाइन संख्या जो है निर्वात करती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पढ़ लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व रेडियो एक्टिव नहीं है, ठीक है, रेडियो एक्टिव नहीं है वो हमें बताना है। बी देखिए सबसे पहले ऑप्शन नंबर ए पढ़ लेते हैं, uranium, B thorium, C plutonium या फिर जी जार्कोनियम। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। जर्कोनियम जो है हमारा रिएक्टिविटी से संबंधित देखिए तत्व नहीं होता है, बाकी देखिए थोरियम, यूरेनियम और प्लूटोनियम जो है ये तीनों ही तत्व जो उससे संबंधित होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन पढ़ लेते हैं। देखिए एक परमाणु के तीन आधारभूत अंश कौन से हैं? देखिए परमाणु के जो आधारभूत तीन आयु जो है वो हमें बताने हैं। देखिए ए प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और आयन, बी प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, सी प्रेटियम, ड्यूटेरियम या फिर ट्राइटियम, या फिर option number D proton, neutrons और आयन। तो यहाँ पर जो हमारा सही जो तीन तत्व जो होते हैं देखिए परमाणु से तीन तत्व जो आधारभूत होते हैं वो होते हैं ऑप्शन नंबर ए में। देखिए बिल्कुल तीनों ही ऑप्शन बिल्कुल सही दिए हुए हैं, तीनों ही नाम प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और आयन जो है तीनों के तीनों परमाणु के आधारभूत के आवश्यक होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पढ़ लेते हैं। इसमें देखिए पढ़ लिखा है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? देखिए सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है वो हमें बताना है। देखिए सोडियम, क्लोरीन, ऑक्सीजन या फिर फ्लोरीन। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, फ्लोरीन। देखिए फ्लोरीन क्या है, सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है, देखिए फ्लोरीन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए ये देखिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखिए वह विषाणु जो ऑक्टोपनिन होता है, देखिए तो वह विषाणु, तो हमें विषाणु के बारे में बताया, वह विषाणु जो ऑक्टोपनिन होता है लेकिन केवल न्यूक्लिक अम्ल युक्त होता है तो क्या कहलाता है? देखिए इसमें देखिए जो कंडीशन दिखे हैं, वह विषाणु जो ऑक्टोनिन होता है लेकिन केवल न्यूक्लिक अम्ल से युक्त होता है, न्यूक्लिक अम्ल उसके अंदर होता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है वो हमें बताना। देखिए ए पेटिकांसा, केंद्रकाब, प्रायोम या फिर वीरियान। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा देखिए वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखिए आप बी बिल्कुल सही, केंद्रकाब, ठीक है। केंद्रकाब जो है आपका न्यूक्लिक अम्ल से जो है युक्त होता है, ठीक है, विषाणु, ठीक है। ये देखिए विषाणु है एक, ठीक है। तो देखिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं ट्वेंटी नाइन, देखिए पोलियो का नैमित्तिक जीव क्या है? देखिए नैमित्तिक जो जीव क्या है वो हमें बताना है, देखिए पोलियो का, ठीक है। ए कृमि, बी जीवाणु, सी कवक या फिर डी विषाणु। देखिए निमित्तिक निमित्तिक तत्व की देखिए हमें बात करनी थी तो जो हमारा सही आंसर हो जाएगा विषाणु। देखिए पोलियो का जो निमित्तिक जीव जो होता है ना वो विषाणु होता है, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते क्वेश्चन नंबर देखिए ट्वेंटी टू को हम देखिए पढ़ लेते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए ट्वेंटी टू, देखिए यहाँ पर देखा देखिए सीरे, देखिए सीरे जो है सीरे से अल्कोहल प्राप्त करने के लिए अपनाए जाने वाली विधि क्या है। देखिए सीरा, सीरे से जो अल्कोहल प्राप्त किया जाता है ना, उस प्रक्रिया को यानी कि उस विधि को क्या कहा जाता है वो हमें बताना है। देखिए ए आसवन विधि, बी जल अपघटन विधि, सी क्विंडन विधि या फिर डी उपचयन विधि। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही। देखिए क्विंडन विधि, देखिए सीरे से जो अल्कोहल प्राप्त किया जाता है ना, इस बीच की जो विधि होती है ना, जिस विधि से प्राप्त किया जाता है उस विधि को जो है क्विंडन विधि कहा जाता है, ठीक है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है, ये वाला देखिए, ये वाला देखिए, देखिए ये भी देखिए इंपॉर्टेंट है। देखिए विश्व व्यापार संगठन की स्थापना, देखिए विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब की गई थी वो हमें बताना। देखिए उन्नीस सौ पचानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में या फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे में। तो विश्व व्यापार संगठन की देखिए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब की गई थी वो हमें बताना है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर ए है उन्नीस सौ पचानवे वो बिल्कुल सही होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, देखिए तो सॉरी ट्वेंटी फोर है, देखिए ट्वेंटी फोर पढ़ लेते हैं। देखिए देखिए भारत में जीएसटी कब लागू किया गया था। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए भारत में जीएसटी कब लागू किया था, तो ए दो हज़ार सोलह, बी दो हज़ार सत्रह, सी दो हज़ार पंद्रह या फिर डी दो हज़ार अट्ठारह। देखिए जीएसटी कब लागू गया था यह हमें बताना, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही दो हज़ार सत्रह। देखिए इस वीडियो में देखिए मैंने 25 क्वेश्चन को देखिए कवर कर लिया है। देखिए हम मैंने बात कही थी कि हम इस वीडियो में देखिए 25 क्वेश्चन को कवर करेंगे, तो एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, ठीक है, वही देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 25 कहलाएगा, ठीक है। देखिए जीएसटी से ही संबंधित, देखिए मैंने आपको बताया कि जीएसटी कब लागू किया था, तो दो हज़ार सत्रह में लागू किया था, ठीक है। अभी आपको दिनांक और मंथ बताना है, ठीक है, दिनांक और मंथ, देखिए इसी इसी देखिए दिनांक और मंथ ना इस यहीं पर देखिए छुपा हुआ है, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे आपको पता होगा कि कौन से मंथ में लागू किया था, तो दो हज़ार सत्रह में देखिए दिनांक और मंथ देखिए छुपा हुआ है, तो उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा ये जीएसटी जो है ना किस दिन, ठीक है, यानी किस डेट और किस मंथ में लागू किया गया था, ठीक है। तो आपका जो आंसर है ना वो देखिए इसी डेट में छुपा हुआ है, ठीक है। इसी डेट से देखिए आप अपना आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। देखिए इस वीडियो में देखिए जो भी हमने ट्वेंटी फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उन सभी को देखिए इस वीडियो में मैंने कवर कर लिया है, देखिए, ठीक है दोस्तों। यदि दोबारा यदि देखिए हमारा द्वारा दिए गए ये यूनिक क्वेश्चन अभी आपको अच्छे लगते हैं और आपको लगता है कि इन क्वेश्चनों से आपकी थोड़ी भी हेल्प हो सकती है, तो हमारी इस वीडियो को प्लीज़ लाइक तथा अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तथा हमारे यूट्यूब चैनल Examरूम को देखिए आप सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को ऑल बजाकर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन देखिए सबसे पहले आपको मिल सके। देखिए NTPC CBT 2 का देखिए बहुत ही जल्द देखिए एग्जाम होने वाला है, ठीक है, और उसी के क्वेश्चनों से रिलेटेड हम देखिए प्रैक्टिस सेट देखिए अपने चैनल के माध्यम से जारी कर रहे हैं, ठीक है। और ये हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर देखिए थ्री है, ठीक है। यदि आपने फर्स्ट टू फर्स्ट और सेकंड नहीं देखे हैं ना तो हमारे चैनल पर जाए और उन दो उन तीनों देखिए प्रैक्टिस सेटों को आप अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए एग्जाम की दृष्टि से वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एवरी डे देखिए हम अपने चैनल के माध्यम से एक जीके का प्रैक्टिस सेट इस चैनल के माध्यम से आपको अपलोड करेंगे, ठीक है। देखिए जब देखिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और देता हूँ इस चैनल के माध्यम से। देखिए जब भी कोई गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड कोई रिक्रूटमेंट जारी किया जाता है तो हम अपने चैनल के माध्यम से उसे भी अपना आपको से देखिए प्रोवाइड करवा देते हैं, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में देखिए इसी तरह के देखिए यूनिक क्वेश्चनों के साथ।